अब मैं आपको द्विगु तथा बहुव्रीहि समास में अंतर स्पष्ट कर देती हूँ, बता देती हूँ इसके बारे में कि इनका अंतर हम कैसे समझ सकते हैं। द्विगु समास में पहला पद संख्यावाची तथा विशेषण होता है और दूसरा पद विशेष्य होता है। द्विगु समास की आपको पता है कि सबसे अच्छी पहचान, सबसे बड़ी पहचान है कि ये इसका पहला पद जो होता है सामासिक पदों में, वो हमेशा संख्या में दिया होता है। इस पे हम, इसको हम अच्छे से पहचान पाते हैं कि यह संख्या में है। जबकि बहुव्रीहि समास में दोनों ही पद विशेषण का काम करते हैं और किसी तीसरे को प्रधानता देते हैं, कोई तीसरा अर्थ देते हैं हमारे सामने। ये बहुव्रीहि समास आप अच्छे से जान चुके हो, जिसका, जिसकी विशेषता बताई जाती है और द्विगु समास की होती है कि पहला पद संख्यावाची होता है। लेकिन इन कई बार सामासिक पदों में कुछ ऐसे पद भी आ जाते हैं आपके सामने कि आप कंफ्यूज हो जाते हो कि इन दोनों पदों में हमें कौन सा समास करना है, द्विगु है या ये बहुव्रीहि समास है। इनका मैं उदाहरण देकर आपको समझा देती हूँ। दशानन, अब यहाँ पे आप देखो कि दस संख्या भी दी हुई है और दशानन हम जानते हैं कि किसी तीसरे की विशेषता बताई गई है, रावण की, जो कि बहुव्रीहि समास में भी होता है। तो अब हम जब इनका विग्रह करेंगे तो इस प्रकार से करेंगे, द्विगु समास के इसका विग्रह होगा दस आननों का समूह या समाहार, जो कि आप द्विगु समास के सभी समासिक पदों का विग्रह करने पर करते हो, समूह या समाहार ही लिखते हो। जब हम इसको विग्रह बहुव्रीहि समास में करेंगे तो किसी तीसरे को प्रधानता देंगे। आप यह उदाहरण पहले से भी समझ चुके हो। दस आनन है जिसके, यानी दस सिर है जिसके, अर्थात रावण। तीसरे को विशेषता दी गई है, रावण की विशेषता है कि वह दस सिरों वाला है, तो यह दोनों में ही आता है। तो आप इनका विग्रह देख लीजिए, दोनों में अंतर इनके विग्रह में है। चतुर्भुज चार भुजाओं का समूह है या समाहार। इनका विग्रह जब हम द्विगु समास में किया तो चार भुजाओं के समूह के तौर पे किया, लेकिन जब हम बहुव्रीहि समास में इसका करेंगे तो इस तरह विग्रह होगा चार है भुजाएं जिसकी, अर्थात विष्णु। द्विगु समास और बहुव्रीहि समास, अंतर समझ आ रहा है आपको कि चतुर्भुज में चार भुजाओं का समूह देना है और बहुव्रीहि में चार है भुजाएं जिसकी, अर्थात विष्णु के बारे में बताना है। त्रिलोचन, तीन लोचनों का समूह समाहार, यानी तीन आंखों का समूह, लोचन यानी आंखें। तो यहाँ पे समूह या समाहार आ गया, तो कौन सा द्विगु समास। और बहुव्रीहि समास में जब हम इसका विग्रह करेंगे तो तीन है लोचन, जिसके अर्थात शिव शिव के तीन लोचन है, तीन आंखें हैं शिव के तो हम इसके तीसरे पद के बारे में भी जानते हैं कि यह बहुव्रीहि समास है। उसी प्रकार तिरंगा तीन रंगों का समूह भी होता है और किसी तीसरे की विशेषता बतानी है बहुव्रीहि समास में तो तीन रंग है जिसमें, अर्थात भारतीय राष्ट्र ध्वज जिसमें तीन रंग है। I hope आपको समझ आ गया होगा अच्छे से कि इन दोनों में कैसे अंतर बताना है, किस तरह इनका विग्रह करना है। और आज हमारा समास का टॉपिक कंप्लीट हो गया है।